दिल्ली में लोकायुक्त के ऑफिस में 300 से ज़्यादा भ्रष्टाचार की शिकायतें पेंडिंग हैं। 100 से ज़्यादा भ्रष्टाचार की शिकायतें तो विधायकों के खिलाफ हैं। अड़तीस आम आदमी पार्टी के विधायकों के खिलाफ 100 से ज़्यादा भ्रष्टाचार की शिकायतें पेंडिंग हैं। इसीलिए दिल्ली सरकार लोकायुक्ति की नियुक्ति नहीं कर रहा है। 2020 से दिल्ली में कोई लोकायुक्त नहीं है। आम आदमी पार्टी जिसकी स्थापना भ्रष्टाचार के खिलाफ हुई थी, जिसके लिए जन लोकपाल और जन स्वराज कानून सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी था, केजरीवाल जी तीन बार मुख्यमंत्री बन गए, न तो जन लोकपाल कानून बनाया, न जन स्वराज कानून बनाया। 2013 के मैनिफेस्टो में भी जन लोकपाल जन स्वराज था, 2015 के मैनिफेस्टो में भी जन लोकपाल जन स्वराज था, 2020 के मैनिफेस्टो में भी जन लोकपाल जन स्वराज था, लेकिन आज तक कानून नहीं बनाया। और कानून बनाना तो छोड़िए, जो उन्नीस सौ पंचानवे का कानून चल रहा है दिल्ली में, लोकायुक्ता कानून 1995 का, उसके अंतर्गत भी वो लोकायुक्ता की नियुक्ति नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि 38 विधायकों के खिलाफ 100 से ज़्यादा भ्रष्टाचार की शिकायतें पेंडिंग हैं। इसीलिए मैंने दिल्ली हाईकोर्ट में पीआईएल फाइल किया था। माननीय दिल्ली हाईकोर्ट ने हमारी दलील को स्वीकार किया है और दिल्ली सरकार से पूछा कि वो लोकायुक्ता की नियुक्ति कब तक करेंगे। दिल्ली सरकार ने कहा है कि वो अप्रैल तक लोकायुक्ता का अपॉइंटमेंट कर देंगे, इसलिए अब अगली सुनवाई अप्रैल में होगी। लेकिन इससे एक बात स्पष्ट हो गई कि दिल्ली सरकार, खासतौर पे केजरीवाल जी के लिए भ्रष्टाचार कोई मुद्दा ही नहीं है। अगर मुद्दा होता तो ऐतिहासिक बहु-, बहुमत के बावजूद आज तक दिल्ली में कम से कम लोकायुक्ता कानून तो बन गया होता, स्वराज कानून तो बन गया होता। न लोकायुक्ता कानून बना, न स्वराज कानून बना, न जन लोकपाल की बात करते थे वो कानून बना। 1995 का कानून चल रहा है और उसके अंतर्गत भी 2020 से दिल्ली बिना लोकायुक्ता के है।